नमस्कार आज हम हिंदी भाषा की छटी कक्षा की पाठ्थे पुस्तक ग्यान सागर के पाठ एक साथी हात बढ़ाना कवीता के अभ्यास के प्रश्न करेंगे इस कवीता की व्याख्या हम अपनी पिशली वीडियो में कर चुके हैं यदि किसी बच्चे ने वे वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा तो आईए इस पार्ट का पहला प्रशन जो की कवीता में से है शुरू करते हैं मेहनत करने वाले मनुश्यों के मिलकर कदम बढ़ाने से सागर और परवत क्या करते हैं कि जो व्यक्ति मेहनत करते हैं और मिलकर कदम बढ़ाते हैं एक साथ मिल जुलकर कारे करते हैं तो उनके आगे सागर और परवत क्या करते हैं। तो देखते हैं इसका उत्तर महनत करने वाले मनुश्यों के मिलकर कदम बढ़ाने से सागर भी रास्ता चोड़ देते हैं और परवत भी शीश जुकाते हैं। अर्थार्थ मिल जुलकर कारे करने से बड़े से बड़े और मुश्किल काम को भी अन्जाम दिया जा सकता है अगला प्रश्न महंती व्यक्तियों का रास्ता और मंजिल कौन सी होती है तो इसका उत्तर है महंती व्यक्तियों का रास्ता नेक और मंजिल सच की मंजिल होती है अगला प्रशन है हमारा तीसरा प्रशन देखते हैं उचित उत्तर पर सही का चिन लगाईए पहला देखते हैं इनसान के अपने लेख की रेखा क्या है आराम, महनत, कोशिश या सहजदा तो इन चारों में से जो सही उप्षन है इसका वह है महनत कि इनसान के अपने लेख की रेखा महनत है एक से एक कत्रा मिले तो क्या बन जाता है दरिया, रास्ता, धर्ती, आकाश तो एक से एक कत्रा मिले तो दरिया बन जाता है अगला प्रश्न कवीता की पंक्तियां पूरी कीजिए फोलादी है डैश अपने फोलादी है बाहे हम चाहे तो डैश में पैदा कर दे रहे तो इसे पूरुन करते हैं फोलादी है सीने अपने फोलादी है बाहे हम चाहे तो चट्टानों में पैदा कर दे रहे अगला देखते हैं डैश गैरों की खातिर की आज डैश खातिर करना यानि कि कल गैरों के खातिर की आज अपनी खातिर करना अपना डैश भी है एक साथी अपना डैश भी एक कि अपना दुख भी एक है साथी अपना सुख भी एक अगला प्रशन बात्चीत से समंदित हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे रहें इस पंक्ती से आप क्या समझते हैं तो इसका उत्तर है हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे रहें इस पंक्ती से मैं यह समझती हूँ कि यदि मनुश्य किसी कारे को करने का द्रिड संकल्प ले ले तो उस कारे को पूरा करने के लिए वह अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा देगा कि अगर किसी व्यक्ति ने कारे को करने का द्रिड संकल्प ले लिया है द्रिड निश्चे कर लिया है तो वह चाहे कितनी भी मुश्किल आ जाए लेकिन वह उस कारे को पूरा करने के लिए अपना पूरे मेहनत लगा देगा अपने पूरी जोर अपना पूरा जोर लगा देग इसलिए कहावे आया है कि हम चाहे तो चटानों में पैदा कर दे रहा है कि अगर व्यक्ति चाहे तो वह है अपने साहस से अपनी महनत से किसी भी कारे को मुश्किल से मुश्किल कारे को भी पूर्ण कर सकता है आप किने अपना साथी मानते हैं और क्यों? उत्तर हैं, मैं अपनी अंतरात्मा, मस्तिश्क, कर्म और दोनों हाथों को अपना साथी मानती हूँ ये बात जो है बिल्कुल सही है कि मनुश्य के जो सबसे अच्छे साथी होते हैं वो उसके उसके अंतरात्मा, मस्तिश्क, कर्म और दोनों हाथ है क्योंकि हमारी अंतरात्मा और हमारा मस्तिश्क हमें अच्छे करम यानि कि अच्छे काम करने के लिए प्रेरित करता है और हमारे दोनों हाथ उन अच्छे करमों को पूरा करने में हमारा साथ देते हैं यानि कि उन अच्छे कर्मों को पूर्ण करने के लिए मतलब उन अच्छे कर्मों का संपाधन करते हैं उन्हें पूर्ण करने में सहायता करते हैं आप साथियों के साथ मिलकर कौन-कौन से काम कर सकते हैं तो इसको उत्तर हैं हम अपने साथियों के साथ मिलकर सामूहिक परियोजना, सामूहिक खेल, समू परिचर्चा, प्रैतेकाल की सैर, सारवजनिक कारे क्रमों का आयोजन, गली महले की सफाई आधी काम कर सकते हैं कि जैसे हमारे मित्रे हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे समू के तो हम उनके साथ निमलिखित कारे कर सकते हैं मिल जुलकर उनके साथ ये सबी कारे कर सकते हैं अगला प्रश्न साथी हात बढ़ाना पंगती का क्या भाव है आपने कब-कब दूसरों की सहायता के लिए हात आगे बढ़ाया है किसी एक घटना के बारे में बताईए तो इसका उतर है साथी हात बढ़ाना पंगती का भाव यह है कि हमें सदैव दूसरों की सहायता करने के लिए तयार रहना चाहिए मैंने भी कई बार दूसरों की सहायता के लिए हात बढ़ाया है जैसे कई बार मैंने अपने मित्रों की पढ़ाई में सहायता कर और उन्हें विविद विश्यों के नोट्स देकर उनकी सहायता की है कि आपने भी जैसे छात्र हैं तो आपने भी कभी ना कभी अपने मित्र की किसी ना किसी प्रकार से सहायता की होगी तो आप इस प्रशन का उत्तर स्वयम भी दे सकते हैं कि आपने कब और किसकी सहायता की उस घटना के बारे में आपने बताना है अगला प्रशन अनुमान और कल्पना से समंदित यदि कोई व्यक्ति अकेला ही सारे काम करेगा तो क्या होगा तो उत्तर हैं यदि कोई व्यक्ति अकेले ही सारे काम करेगा तो वह जल्दी ही ठक जाएगा और उसके बाकी के काम अधूरे ही रह जाएंगे और अकेले ही सारे काम करने से उसको जादा समय लगेगा कि अगर कोई व्यक्ति अकेला किसी काम को कर रहा है तो उसका जो है समय अधिक लगेगा और कारे उतने अच्छे धंग से नहीं हो पाएगा जितने अच्छे धंग से मिलकर उस कारे को किया जा सकता था कि अगर कोई भी कारे है यदि उसे कुछ व्यक्ति मिलकर करें तो वह कारे एक तो समय पर पूर्ण होगा और उस कारे के जो परिनाम है वो अच्छे होंगे और कारे भी सही धंग से पूर्ण हो जाएगा और अगर कोई अकेला व्यक्ति उस कारे को करने में लगेगा तो उसका एक तो समय भी अधिक लगेगा और वो ठक जाएगा जिस कारण वो कारे जो है अच्छे से नहीं हो पाएगा उसके कारे में सिर्जनात्मक्ता नहीं दिखेगी अगला प्रश्ण है किन अवसरों पर लगता है कि सब का सुख दुख एक हो गया है बताईए उत्तर है जब होली दिवाली क्रिस्मस जैसे त्योहार आते हैं तो लगता है कि सब का सुख एक हो गया है सही बात है कि जब भी कोई त्योहार का अवसर आता है तो सबी जो हैं खुशियां मनाते हैं एक साथ मिल जूल कर तो ऐसा लगता है कि सबी का सुख जो है एक हो गया है और जब देश पर कोई प्राकरतिक विपदा आ जाती है तो लगता है कि सब का दुख एक हो गया है कि जब भी कोई देश पर किसी भी प्रकार की जो प्राकरदिक विपदा आती है जैसे बाड आ जाती है कई बार तो तब हमें ऐसा अहसास होता है ऐसा लगता है कि सब का दुख जो है वो एक हो गया है हम भी उनके दुख को महसूस कर सकते हैं जो भी मतलब इस विपदा से जूँज रहे हैं हम उनके दुख को महसूस कर सकते हैं अगला प्रश्न जीवन मुल्य से सम्बंदित साथी हाथ बढ़ाना एक अकेला ठक जाएगा मिलकर बोज उठाना महनत अपने लेक की रेखा महनत से क्या डरना एक से एक मिले तो इंसा बस में कर ले किस्मत अब प्रश्न देखते हैं क्या कवी ने सब को मिलकर महनत करके किस्मत बदलने की बात कही है तो इसका उत्तर है हाँ कवी ने सब को मिलकर महनत करके किस्मत बदलने की बात कही है यह देखे यहाँ पर कहा गया है साती हाथ बढ़ाना एक अकेला ठक जाएगा मिलकर बोज उठाना तो इससे ही है पता चलता है कि कवी ने सबको मिलकर मेहनत करके किस्मत बदलने की बात कही है कि महनत अपने लेक की रेखा, महनत से क्या डरना, एक से एक मिले तो इंसा बस में कर ले किस्मत अगला प्रश्न, क्या कवी का ऐसा संदेश देना उचित है, उधारन द्वारा स्पस्ट कीजिए हाँ, कवी का ऐसा संदेश देना बिलकुल सही है या उचित है क्योंकि आज तक इस दुनिया में जितने भी अविश्कार, खोज, निर्मान कार्य, सभ्यता और संस्कृती की प्रगती हुई है वो सब अधिकतर सामोहिक महनत का ही नतीजा है कहने कार्थी है कि आज तक इस संसार में जितने भी बड़े अविश्कार हुए है, खोजे हुई है चाहे वो सभ्यता और संस्कृती में प्रगती हो या निर्मान कार्य हो कोई एक व्यक्ती तो अकेला नहीं कर सकता ना उस कार्य को तो कई लोग मिलकर उस कार्य को करते हैं तब ही उसका जो परिनाम है वह सही अच्छा परिनाम निकलता है तो हमें इस कवी ने यही का कहा है इस कवीता में कि यदि हम मिल जुलकर किसी भी कार्य को हाथ में लेते हैं तो वह कार्य जो हैं सही समय पर और सही धंग से पोर्न होगा अगला प्रशन है भाशा की बात से समबंदित मिल जमा कर जोडने से मिल कर शब्द बना है जैसे यह कर कर दिया हुआ है तो हमें इनके आगे कोई और शब्द लगा कर नया शब्द बनाना है जैसे पहन, जमा, कर, पहन, कर, देख, जमा, कर, देख, कर, चल, जमा, कर, चल, कर, तो इसके अलावा भी आप कुछ और भी शब्दिन क्या के लगा सकते हैं, जैसे सो, जमा, कर, सो, कर, ठीक है, और हस, जमा, कर, हस, कर, तो इस तरह से आप नए शब्द बना सकते हैं, अगला प्रशन है हाथों के तोते उड़ना, हाथ से समंदित मुहावरा है, अब आप हाथ पर तीन मुहावरे ढूंड कर लिखिए, और उनका वाक्य में परियोग कीजिए, जैसे कि यह दिया गया हाथों के तोते उड़ना, य हाथ से समंदित मुहावरा है, तो अब हमें भी हाथ पर तीन मुहावरे और लिखने हैं, और उनका वाक्यों में परियोग करना है, तो हमने पहला मुहावरा क्या बनाया, हाथ साफ करना, तो हमें केवल वाक्य में परियोग करना है, आप इसका अर्थ भी जान लीजिए, हा पेड़ भरी बस में चोर ने मेरे पर्स पर अपना हाथ साफ कर दिया अगला मुहावरा हाथ पैर फूलना अर्थ होता है इसका डर से घबरा जाना पुलिस को देखते ही चोर के हाथ पैर फूल गए अगला मुहावरा हमने बनाया दोनों हाथों में लड़ू यानि की अर्थ है इसका दोनों और से लाब वाक्य क्या है इसका जब से मोहन की लाटरी लगी है तब से उसके दोनों हाथों में लड़ू है तो आप कोई और भी हाथ से सम्मंदित और भी मुहावरे बना सकते हैं और उनका वाक्य में परियोग कर सकते हैं आशा करती हो आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार